Numericals based on defects on eye. अब हम ये चेक करते हैं कि अगर हमें ये कैलकुलेट करना हो कि हमें कोई पर्टिकुलर डिफेक्ट है और हमें कुछ डिस्टेंस तक दिखाई देता है, इसके बाद हमें दिखाई नहीं देता, तो हम कितनी पावर का लेंस यूज़ करें, या फिर हमें कोई और डिफेक्ट है, हमें पास का दिखाई नहीं देता, हमें दूर का क्लियरली दिखाई देता है, तो हम कौन सा लेंस यूज़ करें, कितनी पावर का वो लेंस यूज़ करें, इन चीज़ों को हम कैलकुलेट करना सीखते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ हम यहाँ पर ये नोट करेंगे कि यहाँ पे हम डिस्टेंसेस कैलकुलेट कर रहे हैं, वो भी एक लेंस से रिलेट करके। तो यहाँ पे हम लेंस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे जो कि होता है one upon F is equals to one upon V minus one upon U. अब बात करते हैं पहले फर्स्ट डिजीज की, दैट इज मायोपिया। मायोपिया में एक पर्सन को इनफाइनाइट, दैट इज इन्फिनिटी तक दिखना चाहिए, लेकिन हम अज्यूम कर लेते हैं कि उसे टू मीटर यानी कि दो मीटर तक का तो क्लियरली दिखता है, लेकिन इसके बाद का क्लियरली नहीं दिखता। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई ऑब्जेक्ट तीन मीटर दूर रखा है तो वो उसे क्लियरली नहीं दिखेगा, लेकिन अब उसे उस ऑब्जेक्ट को क्लियरली देखना है, तो अब वो क्या करे कि उस जिससे कि उसे वो क्लियरली दिखे, तो उसे कुछ ऐसा करना होगा कि वो ऑब्जेक्ट दो मीटर पर आ जाए। अब वो उस ऑब्जेक्ट को शिफ्ट भी नहीं करना चाहता, तो उसे कुछ ऐसा करना होगा कि उस ऑब्जेक्ट की इमेज दो मीटर पर आ जाए। तो उसके लिए उसे यूज़ करना होगा एक स्पेशल तरह का लेंस, दैट इज मायोपिया के केस में हम करते हैं concave lens. Concave lens object जो तीन मीटर दूर रखा है उसकी इमेज बना देगा दो मीटर दूर। तो यहाँ से अब हम अज्यूम कर लेते हैं कि ऑब्जेक्ट दो मीटर दूर कहीं भी रखा है, दैट इज इनफाइनाइट कहीं भी। सो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हो जाएगा इनफाइनाइट। यहाँ पे हम माइनस इनफाइनाइट लिखेंगे, माइनस साइन इसलिए क्योंकि जो कनकेव लेंस है ऑब्जेक्ट उसके लेफ्ट साइड है, और लेफ्ट साइड जो भी चीज़ें हम रखते हैं उसे हम नेगेटिव रखते हैं। सो ऑब्जेक्ट आप अगर इन्फिनिटी पर है तो उसकी इमेज अगर दो मीटर दूर बन जाए तो उसे क्लियरली दिख जाएगा। सो इमेज हमारी बनेगी कहाँ, टू मीटर दूर, जहां तक उसे क्लियरली दिखाई देता है। सो यू हो गया माइनस इन्फिनिटी, वी हो गया माइनस टू मीटर। यहाँ पर minus that is negative sign इसलिए यूज हो रहा है क्योंकि इमेज भी अब कनकेव लेंस के लेफ्ट साइड ही है। सो यू हमने यहाँ पर लिया माइनस इनफाइनाइट, वी हमने लिया माइनस टू मीटर। सो यहाँ से जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हम यहाँ से एफ कैलकुलेट कर लेंगे, और हमने अगर एफ कैलकुलेट कर लिया जो कि इस केस में होगा minus two metre, that is क्योंकि वन अपॉन माइनस इनफाइनाइट हो जाएगा जीरो, तो one upon minus two minus zero, obviously one upon minus two आएगा और यहाँ से एफ आ जाएगा minus two metre. Focal length अगर हमारे पास आ गई तो हम इजीली यहाँ से पावर कैलकुलेट कर सकते हैं। सो हम कह देंगे कि पावर होगी one upon F that is one upon minus two, जो कि आएगा power is equals to zero point five.
that is minus zero point five dioptre. So ये तो हो जाएगा मायोपिया की केस में हम कि कैसे ऑब्जेक्ट को रखेंगे, कैसे हम यू लेंगे, कैसे वी लेंगे और फिर फोकल लेंथ कैलकुलेट कर लेंगे। और फिर फोकल लेंथ कैलकुलेट करके पावर के फॉर्मूले से that is one upon F उससे पावर भी कैलकुलेट कर लेंगे। इसके बाद सेकंड डिफेक्ट जो आईज में होता है वो होता है हाइपरमेट्रोपिया। हाइपरमेट्रोपिया के केस में एक डिस्टेंस तक नहीं दिखाई देता, लेकिन इसके बाद का क्लियरली दिखाई देता है। सो हम अज्यूम करें कि किसी को वन मीटर तक का डिस्टेंस क्लियरली नहीं दिखता, यानी कि वन मीटर तक का उसे डिस्टेंस क्लियरली नहीं दिखाई देता, हाँ, लेकिन इससे बाद का उसे क्लियरली दिखाई देता है। Which means अगर ऑब्जेक्ट कहीं पे 25 सेंटीमीटर दूर, 25 सेंटीमीटर यहाँ पे हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये लीस्ट डिस्टेंस ऑफ विजन होता है, which means यहाँ तक का सभी को क्लियरली दिखता है। तो हम माने कि अगर ऑब्जेक्ट 25 सेंटीमीटर पर रखा है, जो कि हम हर केस में 25 सेंटीमीटर ही मानेंगे, तो हम ऑब्जेक्ट को, that is object की इमेज को वन मीटर दूर बना दें तो उसे वन मीटर पे अगर इमेज बनती हुई दिखाई देगी तो उसे वो इमेज क्लियरली दिखाई देगी और उसे ऐसा लगेगा कि उसे ऑब्जेक्ट क्लियरली दिखाई दे रहा है। सो यहाँ पे अगर हम यू को माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर माने, वी को वन मीटर यानी कि माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर माने, नेगेटिव नेगेटिव दोनों को क्यों लिया, क्योंकि अब भी ये दोनों हमारे हाइपरमेट्रोपिया में यूज करे गए lens that is convex lens के लेफ्ट साइड है, क्योंकि ऑब्जेक्ट भी लेफ्ट साइड है, दैट इज 25 सेंटीमीटर पर हमने लेंस से दूर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, इमेज भी इस ऑब्जेक्ट की लेफ्ट साइड ही बनेगी, दैट इज वन मीटर और we can say hundred centimetre, क्योंकि उस जगह अगर इमेज बन जाएगी तो उसे क्लियरली दिखाई देगा। इमेज डिस्टेंस हो जाएगा माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो जाएगा minus twenty five centimetre. V और यू यहाँ पर हमें पता चल चुके हैं, हम इन्हें सॉल्व करके एफ कैलकुलेट कर लेंगे एंड नेक्स्ट एफ कैलकुलेट कर देंगे, हम कैलकुलेट कर लेंगे पावर। सो हाइपरमेट्रोपिया और मायोपिया में कुछ इस तरह से हम पावर कैलकुलेट करते हैं कि किस पर्सन को अगर हाइपरमेट्रोपिया है तो उसे कितनी पावर का लेंस यूज करना चाहिए, बस ये पता करके कि उसे कितने दूर तक का क्लियरली दिखाई देता है या नहीं देता। तो फर्स्ट चीज, मायोपिया में यू हमें पुट करना है माइनस इनफाइनाइट क्योंकि वो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है, और हाइपरमेट्रोपिया में यू हमें पुट करना है minus twenty five centimetre. Next, myopia में हमें we put करना है जो वैल्यू हमें गिवन हो, और हाइपरमेट्रोपिया में हमें we put करना है जो वैल्यू हमें गिवन हो। दैट इज ये गिवन वैल्यू वो होगी जहां तक उसे क्लियरली दिखाई देता है या नहीं देता। और ये सारी वैल्यूज हमें नेगेटिव पुट करनी है क्योंकि ये सभी चीज़ें दैट इज ऑब्जेक्ट इमेजेस ये सभी लेफ्ट साइड हैं लेंस के, और ये चीज़ हमने साइन कन्वेंशन में सीखी थी, जो चीज़ लेफ्ट साइड वो नेगेटिव।